हम अपने कर दोशतों कैसे आफसे भी लो दोस्तों आज हमें हैं इक न्य वीडियो के साथ एक न्यू लेशन के साथ और इस लेशन का अंधर हम तोटली कवर करेंगे स्टेट सांद का 9th class का पूरा GS यानि कि SS का whole book तो दोस्तों आज जो हमारा पहला lesson है उसका नाम है The British Empire in India जो पहला lesson आप इसको note down कर लिए British Empire of India अब important chapter हमें क्या देखने important topics के अंदर हमें क्या देखने तो जो important topic जो हमको देखना है वो है सबसे important topic है कि the discovery of of sea route तो आज हम इसी पर बात करेंगे the discovery of sea route of India अब अभी इस बात को समझ के देखिए क्या लगता है आप सभी लोग को कि जो Britishers हमारी country में जो Europeans हमारी countries में आये वो पहले normally 15th century में आये थे ये बात हम सभी को पता है कि Portuguese जो थे वो पहले थे हमारी country में जो आये थे और वासकोड़ी गामा ने actually sea route को found किया थे तो वो sea route को किसने found किया था वासकोड़ा गामा लेकिन लॉजिकली अगर देखा जाए तो वासकोड़ा गामा को sea route find करने क्या हो सकता क्या पड़ी वीकोज वासकोड़ा गामा से पहले भी जो Europeans थे हमारी country अच्छा खासा वैपार कर रहे थे लेंड रूट से वैपार कर रहे थे ऐसा क्या उनको आउसकता पड़ा ऐसा क्या चीज़े उनको ज़रुएत पड़ी कि उनको normally waterway को यानि कि sea route को find करना पड़ा तो समझे इस बात थोड़ा flashback में जाते हैं कि आखिरकार what was the reason behind the discovering of sea route सबसे important region कि 15-16 century में क्या था कि Europe के अंदर dark age था Now what do you mean by dark age? Dark age का ये मतलब था कि वहाँ पर जो authority थी पूरी तरीके से church की authority Church की authority का मतलब आप ये समझे कि जो भी church बोलेंगे जो भी पादरी या जो भी normally father बोलेंगे वही करना पड़ेगा Simple से बात अब समझे मैं आपको Simple से उधारन दता हूँ मुझे इस movie का नाम तो याद नहीं है लेकिन dark age पे बहुत अच्छी movie बने उसके अंदर ये होता है कि मा ने ये dark age के समय जब Europe में dark age चल रहा था उस समय अगर बारीस होती थी तो clergy या फिर father ये बोलते थे कि भगवान आप लोग से दुखी है इसलिए वो रो रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा तो आपको normally कुछ donation करना पड़ेगा और fathers नहीं ये बता के रखा था जो clergy थे उन्हें नहीं बता के रखा था कि we have the direct contact with God इवन आप इस बात प्रिकिन करके देख लो कि 15-16th century में यूरोप के अंदर जो king था वो भी without asking the father बीना father से पूछे बीना कलरजी से पूछे कोई भी decision नहीं ले सकता था मतलब आप समझ सकते हो कि जो complete authority थी चाहे social हो चाहे economical हो चाहे political हो वो पूरी तरीके से church के अंदर concentrated था लेकिन simple सी बात है कि बहुत लोगों ने question करना इस्टार्ट कर दिया 16-17th century में लोगों ने question करना इस्टार्ट कर दिया कि ऐसा क्यों है even you won't believe me clergy ने यह बोलके रखा था यूरोप के अंदर कि जो दुनिया है वो goal नहीं है दुनिया जो है वो flat है flat का मतलब यह कि मान लेजी यह table है ठीक है अगर आप इस तरफ जाएंगे तो आप नीचे गिर जाएंगे this kind of actually reason was given by the clergy और churches तो भाई कुछ लोग होते हैं हमारी अलग-अलग country यूरोप में कुछ लोग ऐसे थे जिनको यह मन था कि आओ कुछ तूफानी करते हैं तो तूफानी करने का कारणी यहाँ पर क्या था तूफानी करने यहाँ पर क्या था कि वासको डिगामा जो नॉर्मली पॉर्चुगल का था उसने डिसाइड कि कि मैं इंडिया को धूंडूगा थे इंडिया को धूंड लिए ऐसा कुछ नहीं आया था। वासको डिगामा से पहले भी एक भाई साफते जिनका नाम था क्रिश्टोपर कोलंबस वो भी इंडिया को ढूंडने निकले थे लेकिन वो कहां चलेगा वेस्ट इंडी जब वो केरेबियन आइलेंड पे पहुंचे न उनको लगा कि मैं इंडिया पहुंचिया और उन्होंने उस आइलेंड का नाम क्या रख दिया केरेबियन आइलेंड उसके बाद वो पहुंच गए अमेरिका अमेरिका पहुंचते उन्हें नॉर्मल जब कोस्टल एरिया पे वो उतरे तो कोस्टल एरे पे उतरते ही नॉर्मल उनका स्वागत कुछ रेड लोगों ने किया मतलब वो रियल अमेरिकन जो आज के जो अमेरिकन साब देख रहे हो ना यह कोई रियल वील नहीं है ठीक है यह नॉर्मल यहां सेटल हुए अमेरिका में और अमेरिका में रह रहे हैं लेकिन हमें यह समझना है कि आखिरकर जब अच्छा खासा लैंड से इंग्लैंड का और इंडिया होता है कि we can say The fall down of Konstantinople कौन गिर जाता है Konstantinople जो रहता है वो गिर जाता आ 이제 1954 को नार्मली कौन तो कौनर डि antes कर देता है तो Konstantinople को Denmark कर देते हैं नॉर्मली टरक्स लोग कौन लोग टर्क्स लोग अब तुरकी के जो te आप जब क्रिस्टेन एंपाइर उनको नॉर्मली मदद करेगा या नहीं करेगा तो करेगा यहाँ पर जैसे इसे ही कॉंस्टेनटीनोपल फॉल्ड डाउन